हेलो प्यारे बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जिससे आपको परीक्षा में काफ़ी मदद मिलेगी। मैं आपको 12th इतिहास का महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। अगर आप इन प्रश्नों का अच्छे से रिवीजन कर लेते हैं तो आपको परीक्षा में इतिहास का सब्जेक्टिव प्रश्न जो भी है एक भी नहीं छूटेगा, ठीक है। और एक जरूरी सूचना ये है कि आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम को, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चैट बॉक्स में भी दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस धमाकेदार सेशन को। और इतिहास का पहला चैप्टर आपका है प्रारंभिक नगरों की कहानी, हड़प्पा सभ्यता का पुरातत्व। इस चैप्टर से आपके जो है छः क्वेश्चन, लगभग मान के चलिए पाँच क्वेश्चन दिया जाता है और पाँच क्वेश्चन आपको तैयार करके रख लेना है, ठीक है। इनमें से एक क्वेश्चन जो है निश्चित है, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है हड़प्पा सभ्यता के पतन के मुख्य कारणों का वर्णन, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की सामाजिक स्थिति है ना, हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता के धार्मिक जीवन का प्रका-, जो है प्रकाश डालना है उस पर, जो धार्मिक जीवन किस प्रकार से था सिंधु घाटी सभ्यता में। हड़प्पा सभ्यता के विस्तार की विवेचना करना है, मतलब जो हड़प्पा सभ्यता था उसके बारे में पूरे अच्छे से जो है विवेचना करना है, बढ़िया से बताना है। तो ये आपके जो है पाँच मार्क्स में भी आ सकता है, दो मार्क्स में भी आ सकता है, ठीक है। तो छोटा लिखने बोले तो आपको दो मार्क्स में देगा, अगर बड़ा लिखने बोले तो पाँच मार्क्स में आ जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से पांचवा क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के नगर योजना के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है, अथवा मैं पूछता है हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें, ठीक है। ये पहले चैप्टर से ये छह क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है, कॉपी में लिख लेना है, इसका आंसर भी आपको लिख लेना है बढ़िया से, ठीक है। आपको आंसर के बारे में अगर आपको दिक्कत हो रही है, आप अगर नहीं लिख पा रहे तो आपको आंसर भी प्रोवाइड करेंगे, लास्ट तक बने रहें। आपको कहाँ से मिलेगा pdf वो आंसर वाला आपको बता देंगे, ठीक है। चलिए अब दूसरे चैप्टर की ओर बढ़ते हैं हम लोग, और दूसरा चैप्टर आपके समक्ष है, यहाँ पर देखिए दूसरा यूनिट है, ठीक है। दूसरे यूनिट में आपको जो है, जो है मौर्य काल से गुप्त काल तक का राजनीतिक एवं आर्थिक इतिहास है, ठीक है। इसमें छठा क्वेश्चन पूछता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की जीवनी और उप-, उसकी जो है उपलब्धियां हैं उसके बारे में बताना है। चौ-, सातवां क्वेश्चन है मगध साम्राज्य के उत्थान के क्या कारण थे, ठीक है। अशोक के धम्म से आप क्या समझते हैं, जो उसका धम्म था अशोक का उसके बारे में क्या समझते हैं। अशोक के द्वारा धम्म प्रसार हेतु कौन कौन से उपाय किए गए थे, मतलब उसका जो धम्म था उसका प्रसार, मतलब जो है प्रचार जो हुआ था उसके कौन कौन से उपाय, अ, लगाए गए थे वो उसके बारे में बताना है। नौवां क्वेश्चन है मौर्य प्रशासन, अ, का वर्णन करें, जो मौर्य प्रशासन था उसके बारे में बताना है। दसवां क्वेश्चन है कनिष्क की जीवनी एवं उपलब्धियों का विवरण देना है। समुद्रगुप्त के विजयों का वर्णन करना है, जो समुद्रगुप्त विजय हुए थे जहां से जीते थे उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो ये दूसरा यूनिट का जो क्वेश्चन है आपको यहाँ पर बता दिए, काफी इंपॉर्टेंट है, सही बच्चे बढ़िया से कॉपी में तैयार कर लीजिएगा इसका आंसर, ठीक है। मैं आंसर भी प्रोवाइड करूंगा। अब यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन, अ, अ, आपका जो है तीसरा यूनिट से ही है, ठीक है। चलिए तीसरे यूनिट बारह नंबर क्वेश्चन है चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के उपलब्धियों का वर्णन करें, वैदिक धर्म की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें, ठीक है। तो ये हो गया आपका यूनिट। अगर फोर देखें, ठीक है, यूनिट फोर में आपको जो है तीन, अ, चार क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। बौद्ध धर्म एवं सांची स्तूप के विशेष संदर्भ में प्राचीन भारतीय धर्मों का इतिहास के बारे में आपको यहाँ पर से जो है क्वेश्चन पूछता है। और यहाँ पर जो है क्वेश्चन है पहला वाला कि महात्मा बुद्ध के उपदेशों का वर्णन करें, जो उपदेश दिए थे महात्मा बुद्ध ने उसके बारे में जो है पूरा लिखना है आपको कॉपी पर। बौद्ध धर्म के पतन के कारणों का उल्लेख करें, जो बौद्ध धर्म था उसका पतन कैसे हुआ उसके बारे में बताना है, उसके कारण से बताने हैं आपके, मतलब कारण जैसे रीजंस हो गया ना। यहाँ पर जो है सोलह नंबर क्वेश्चन बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म की संक्षिप्त तुलना लिखना है, ठीक है।
जो जैन धर्म है और जो बौद्ध धर्म है, ठीक है, इसके जो है जो भी डिफरेंसेस है, मतलब जो भी आपका अंतर है उसके बारे में यहाँ पर लिखना है संक्षिप्त रूप में, ठीक है। अब यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि सांची के स्तूप की खोज एवं उससे संबंधित प्रमुख तथ्यों का वर्णन करना है, ठीक है। तो इसमें जो भी तथ्य हैं और इसका सांची का स्तूप जो खोजा गया है उसके बारे में पूरा अच्छे से आपको बताना है। तो आपको ये सब क्वेश्चन जो आपको दिखा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि आपको यहाँ से ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। आप लोग क्वेश्चन पेपर में देखिएगा, ठीक है। आप लोग उठा के देख लीजिए, पिछले जो क्वेश्चन बैंक आए हैं यहीं से क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है, और यहीं से दो हज़ार तेईस के बोर्ड में भी आपको मिलेगा। तो आपको यहाँ पर देख लेना है। और भी आ, हमारा यूनिट है, तो यहाँ पर देखिए आईने अकबरी कृषि संबंध, ठीक है, यहाँ पर यूनिट फाइव है और इसमें जो है तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। दीन इलाही पर संक्षिप्त निबंध लिखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी के बाजार नियंत्रण पर एक निबंध लिखें, मोहम्मद बिन तुगलक के विभिन्न योजनाओं का वर्णन करें, ठीक है। ये सारे जो है आपके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और यूनिट्स में जो भी क्वेश्चन है आपको बता देते हैं फटाफट से, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पर देखें यूनिट हमारा सिक्स आ चुका है और इस सिक्स यूनिट में आपका पूछा जा रहा है मुगल दरबार, ठीक है, मुगल दरबार इतिवृत्त और द्वारा इतिहास का पूर्ण निर्माण के बारे में यहाँ पे जो है लगभग कम से कम जो है आपका सात क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो अकबर की भूमि बंदोबस्त प्रणाली का मूल्यांकन करना है, पहली क्वेश्चन यहाँ पर दी गई है। अकबर की राजपूत नीति की विवेचना करना है, अकबर की मनसबदारी व्यवस्था की विवेचना करना है, शेरशाह की प्रशासनिक सुधारों की विवेचना करना है, औरंगजेब की दक्षिण नीति की विवेचना करना है, मुगलकालीन प्रशासन का वर्णन करना है, अकबर को एक राष्ट्रीय सम्राट क्यों कहा जाता है इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो ये सारे आपको क्वेश्चन जो बताए गए हैं, आपको सत्ताईस क्वेश्चन अभी तक बता चुके हैं, तो सभी को जो है कॉपी में जरूर से लिखिएगा ताकि आपको जो है जो भी एकदम क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, आपको बताए गए हैं, सारा आपको जो है रिवीजन हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारा जो है सेवन यूनिट है और इसमें नूतन स्थापत्य कला हम्पी के बारे में आपको यहाँ पर बताया गया, इससे क्वेश्चन आता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, विजयनगर की स्थापत्य कला की विशेषता बताना है और इसमें अथवा करके पूछता है क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन करें, ठीक है। उनतीस क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य के चरमोत्कर्ष एवं पतन पर एक संक्षिप्त निबंध लिखें। तीस नंबर क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय की उपलब्धियों का वर्णन करें, विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन कीजिए, विजयनगर एवं बहमनी के मध्य संघर्ष के क्या कारण है इसके बारे में बताना है, ठीक है। विजयनगर को ही हम्पी बोला जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इसके बारे में पूरे अच्छे तरीके से आपको कॉपी में आंसर लिखना है। आंसर आपको बता देंगे, काफ़ी बच्चों को ये दिक्कत है कि आप लोग यहाँ पर आंसर नहीं खोज पाएंगे कई कई बच्चे, ठीक है। तो उसके लिए सुविधा है बच्चों, आपको लास्ट में बताएंगे कि कहाँ से आपको जो है सारा क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा और सभी बच्चों को मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी एकदम किसी को भी नहीं छूटेगा, सभी बच्चों को मिलेगा। तो सभी बच्चे ध्यान से देखिए, ठीक है, आपको बताएंगे अभी। और हमारा जो है यूनिट आ जाता है आपका आठ नंबर में, ठीक है। यूनिट आठ में क्या कर रहा है, यूनिट आठ में है धार्मिक इतिहास, भक्ति सूफी परंपरा, ठीक है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, इसमें जो है लगभग चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। भक्ति आंदोलन पर एक संक्षिप्त लेख लिखना है, भक्ति आंदोलन के प्रभावों का वर्णन करना है, सूफीवाद पर संक्षिप्त लेख लिखना है, भक्ति आंदोलन के कारणों की विवेचना करना है, ठीक है। तो चलिए और आगे देख लेते हैं, ये सब क्वेश्चन तो पता ही है आप लोगों को। हमारा जो है नौ नंबर यूनिट में आता है विदेशी यात्रियों के विवरणों के अनुसार मध्यकालीन समाज किस तरह से था, उसके बारे में दो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। अलबरूनी द्वारा वर्णित भारत की सामाजिक स्थिति का वर्णन करें, बर्नियर भारतीय नगरों को किस रूप में देखता है, ठीक है। अब यूनिट टेन आ जाता है और यूनिट टेन में जो क्वेश्चन पूछा गया देखिए आप लोग यहाँ पर ध्यान से, उपनिवेशवादों एवं ग्रामीण समाज सरकारी रिपोर्टों के साक्ष्य, ठीक है। तो इसमें तीन क्वेश्चन पूछते हैं। भारत में कृषि की व्यवसायीकरण पर प्रकाश डालना है, अस्थायी बंदोबस्त के गुण दोष की विवेचना करना है, प्लासी की लड़ाई के कारण किस प्रकार से थे उसके बारे में विवेचना करना है, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हमारा जो है इलेवन पॉइंट आपका जो है इलेवन यूनिट आ जाता है। अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन का प्रतिनिधित्व, इसमें चार क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारणों का विवेचना करना है, इसके कारण बताने हैं आपको, कारण मतलब रीजंस बताने हैं आपको, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन में पूछता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के परिणाम, मतलब जो रिजल्ट हुए उसके बारे में, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के स्वरूप किस प्रकार से था उसके बारे में बताना है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में वीर कुंवर सिंह की भूमिका क्या थी उसके बारे में बताना है, ठीक है। यूनिट हमारा जो है इलेवन भी खत्म और यूनिट हमारा ट्वेल्व आता है। यूनिट ट्वेल्व में पूछा गया औपनिवेशिक शहर नगरीकरण, नगर योजना तथा स्थापत्य, ठीक है। यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछते हैं आपको। औपनिवेशिक काल में सार्वजनिक भवनों की निर्माण शैलियों का वर्णन करना है। उन्नीसवीं शताब्दी में नगर नियोजन को प्रभावित करने वाले तत्वों का उल्लेख करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हमारा जो है यूनिट ट्वेल्व के बाद जो है थर्टीन आ जाता है। यहाँ पर तेरहवां यूनिट में कहता है महात्मा गांधी समकालीन दृष्टि से, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन अड़तालीस नंबर में गांधी जी की दांडी यात्रा के क्या उद्देश्य थे, स्वदेशी आंदोलन की विवेचना करें, गोलमेज सम्मेलन क्यों आयोजित किए गए, इनके कार्यों की विवेचना करें, ठीक है। ये आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए और भी क्वेश्चन है आपके यहाँ पर, तो ध्यान से देखिएगा आप लोग। भारत छोड़ो आंदोलन, इसके कारण क्या है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कैसे हुई, इसके क्या उद्देश्य थे, मतलब क्या इनका मुद्दा था, आ, क्या ये करना चाहते थे, क्या उद्देश्य था इनका, इनके बारे में बताना है। क्रिप्स मिशन भारत क्यों आया था और इनके क्या सुझाव दिए गए, तो इनसे मतलब क्या सुझाव दिए गए ये आपको बताना है। महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय आंदोलन के स्वरूप को किस तरह बदल डाला, ये भी आपको बताना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अथवा में क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी के योगदान का वर्णन करें, ठीक है। असहयोग आंदोलन के महत्व और प्रभावों की विवेचना करना है आपको, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हमारा देखिए और भी यूनिट है आपका चौदह यूनिट है। इसमें देखिए इसमें क्या है, भारत का विभाजन एवं अभिलेखित स्रोतों से अध्ययन, ठीक है। इसमें दो क्वेश्चन है। कैबिनेट मिशन योजना क्या थी, विवेचना करना है इसके बारे में पूरा अच्छे तरीके से बताना है आपको। उन्नीस सौ सैंतालीस के माउंट बेटन योजना का वर्णन करना, जो माउंट बेटन योजना था उन्नीस सौ सैंतालीस का, उसके बारे में आपको बताना है पूरा डिटेल में, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा सही बच्चे ध्यान से, हमारा जो है अगला यूनिट आ जाता है पंद्रहवां यूनिट, ठीक है। तो हमारा जो है पंद्रहवां यूनिट है, सही बच्चे ध्यान से देखिए, भारतीय संविधान का निर्माण, ठीक है। इसमें दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके। भारतीय संविधान की रचना में भीमराव अंबेडकर जी की क्या भूमिका है, इसके बारे में बताना है, ठीक है। संविधान सभा में दलित वर्गों के अधिकारों के प्रश्न किस प्रकार सुलझाने का प्रयास किया गया, वो आपको बताना है।
इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी आपको रखना है बढ़िया से। तो ये आपको यहाँ पर जो है 15 चैप्टर जो है उसमें जो भी चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, आपके जो है जो भी सब्जेक्टिव है आपके इसमें जो है शॉर्ट क्वेश्चन भी निकल सकते हैं, सब्जेक्टिव में आपका जो है लॉन्ग क्वेश्चन भी निकल सकते हैं। ये सारे लॉन्ग क्वेश्चन के जो है आपके बताए गए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन इससे निकल सकता है, ठीक है, इसी से आपका क्वेश्चन आ सकता है। तो इतिहास में जितने भी आपके सब्जेक्टिव Exam में पूछे जाएंगे आपको यहाँ पर सारे क्वेश्चन को बता दिए हैं, ठीक है। सही बच्चे को यहाँ पर ध्यान में आ गया होगा कौन कौन सा क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो अब रह गया बात कि आपको जो है यहाँ पर आंसर जो है वो कैसे मिलेगा, इसका जो है आंसर कैसे मिलेगा, pdf के फॉर्म में आपको मिलेगा। तो आपको क्या करना है, ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम चैनल को, ठीक है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, चैट बॉक्स में भी पिन किया गया है, ठीक है। वहां से आप अगर ज्वाइन करेंगे तो आपको वहां पर pdf मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। तो आपको अगर नहीं मिलता है, ठीक है, अगर आप नहीं खोज पाते हैं, चैनल को ज्वाइन नहीं कर पाते हैं, तो आप टेलीग्राम पे 4studypower, ठीक है, 4studypower आप अगर सर्च करते हैं तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। अदरवाइज आपको अगर कोई अगर नहीं मिल पाता है तो आप seven six six seven six seven one three double zero, ठीक है, ये नंबर है व्हाट्सअप का, इसमें भी आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इसमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आप लोग pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब जितने भी प्यारे बच्चे हैं, अगर ये वीडियो आपको जो है पसंद आया है, बढ़िया लगा है, तो आप लोग जल्दी से लाइक करेंगे, ठीक है, फटाफट से लाइक कर दीजिएगा जल्दी से। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको इस तरह से वीडियो और भी चाहिए, और भी सब्जेक्ट का आपको वीडियो दे दिया जाएगा, ताकि आपको सारा का सारा जो है इन्फॉर्मेशन पता रहे, कौन सा क्वेश्चन आने वाला है ये आपको पता रहे, ठीक है। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा बढ़िया से, ठीक है। आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा, आपको पसंद आया है, ठीक है। और आपको जो है मैं जो है हेल्प करना है और भी लोगों तक, तो जल्दी से शेयर कर देना है, साझा कर देना है इस वीडियो को अगले जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ, ठीक है। और जो बच्चे नए होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है और हमारे फैमिली का मेंबर जल्दी से बन जाना है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। एंड आपको जो है live Class मिलेगा, ठीक है, सामने आपके live Class होंगे तो आपको चैनल के माध्यम से ही पता चलेगा और टेलीग्राम चैनल से भी पता चलेगा, तो आप लोग ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much. और अपना व्यक्तित्व ऐसा बनाए कि आपके साथ रहने वाले जो भी महिलाएं हैं, ठीक है, वो सुरक्षित महसूस करें और सम्मानित महसूस करें। Thank you so much.